गुद मॉर्णिंग स्टुडेंट्स वालेगन तुमाइस क्ला स्टांडर्ड था तुडें वी वी गोई तो आपको बता रहे हूं कि जा हमारा नीवल एक्जाम अगर हमारी होती है तो कुई भी स्टांडर्ड रहे है उसमें मैट्स एंड इंग्लिश्टू का जो सब्जेक्ट है वो उसमें पूरा सिलेबस आता है इसलिए हम के फर्स चैटर से रिवीजन हमने स्टार्ट किया है तो अभी हमने रिवीजन में विफ की चाटर में आ गया है चाटर फिफ शेट इसमें इस चैपर के नाम है तो यहाँ आता है ही और टुम्फ टार्ट यूराई पहले स्रेप्स की बारे में हम समझ लेते है तो स्रेप्स होते हैं उसकी साइब साइब सतनी होती है वह पहले देख लेते हैं स्र्कुल क्या है circle, circle तो सबको पता ही, okay, circle जो है उसकी कोई side होती है, नहीं, वो हर तरफ से semi size का होता है, semi side, मतलब वो बोल होता है, circle होता है, तो उसकी कोई ना corners होता है, ना कोई अगर आपको side दिखाई दे, okay, तो वो हर तरफ से semi दिखता है, तो वो होता है circle and circle has no side, कोई भी side नहीं ह कि स्टार्ट को सब्सक्राइन को बिस्ट कि सब्सक्राइबrau ढ Heather शुकर लानर दुसरे क्या है लानर विए हुझे सकते हैं पंधि रू समयग किंने साइड होती है, three side होती है, तो यहाँ पर ऐसा नहींगी three of a is equal होनी चाहे, यहाँ पर triangle कोई भी दढ़ीके से आप कर सकते हो कि triangle है, तो आपको उसे एक आझे अगर इस तरह से भी बना सकते हो, दो गिराईड साट उसे तो ट्रायंगल से त्री साइड होने हैं चाहे हो पूली उसकी साइड स्वाटर बार हो बट side 3 होनी चाहिए, जिसकी 3 side होती है, वो होता है triangle and triangle का other name है trigger, क्या है trigger, ओके next देखते है, 3 number का shape, तो 3 है हमारा square तो square आपको देखे, shape देखे आपको पता ही चल जाएगा circle है, triangle है, square है, rectangle तो अभी square क्या होता है तो यह जो shape है उसका नहीं, square and that other name is a tetragon square का other name क्या है, तो tetragon, so okay, tetragon है and उसकी इतनी side है, तो 4 side है, बट इसका एक चीज़ है उसकी 4 side जो है, वो equal होनी चाहिए, कैसी होनी चाहिए, कि equal, उत्तम same होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि आप एक पिचे, जैसे मैंने चला for example, कि यह मैंने उसका ऐसे कर दिया, फिर ऐसे किया, फिर आसे है, फिर आसे है तो यह triangle होने का, यह कैसा, तेहार मेटा लग रहा है, तो 4 side जो यह, अगर 10 cm है, तो यह भी 10 cm, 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 बट जब चारो side उसकी इक्वल होना बहुत ही इक्वल होना बहुत ही इक्वल होना है, ओके, जैसे मैंने यह नहीं आप पता, कि triangle में 3 side होना important है, बट उसकी size सेम होना important है, बट यहाँ में triangle में, sorry, square में जो है, square की other name जो है, वो tetragon है, and उसकी 4 side equal होनी चाहिए, 4 side, same size की होनी चाहिए, equal that means, same size की होनी चाहिए, next 4 number का shape है, हमारा red tender, क्या shape है, red tender, उसका other room क्या है, तो 4 sides है, opposite sides are equal, तो उसकी opposite side जो है, वो equal होनी चाहिए, opposite मतलब z, उसके सामने वाजी side हों के, वो equal होनी चाहिए, तो जैसे यह size है, तो यह उसकी opposite, मतलब यह same है, यह यह, तो उसकी opposite side को होनी चाहिए, तो यह दो भी same है, तो square rectangle का रोल क्या है, कि उसकी opposite side एक मतल होनी चाहिए, तो complete rectangle बने जाए है, तो यह 4 shape का मैंने rewind करते हूं मैंने, okay, तो circle has no sides, next shape है हमारा triangle, तो other name is a 3 corn and 3 sides, okay, square जो है next 3 number का shape है हमारा square, square में क्या है, other name is a tetragon and 4 sides है, उसकी 4 sides equal होनी चाहिए, rectangle का rules यह है, rectangle, 4 sides and opposite sides are, इक पर इसका रोल यह है, कि opposite sides इक पर होनी चाहिए, यहां पे रोल क्या है, कि side की 4 sides इक पर होनी चाहिए, तो पहले आप अपना लिखेंगे, फिर आप next step के बारे में लिखेंगे, okay, next five number का safe number, panda one, five number, याप यह है, यह जो से खुदा एक पर उस यह सा नहीं, फोड़ा सा प्रॉस में करना है, तो यह क्या है, इसकी side कितने, देखो यहां में side is one, two, three and four, rectangle में भी क्या है, four side है, one, two, three and four, okay, यहां में इसकी side कितनी है, तो यह हमारी one, यह two, यह three, यह बारी four and यह है five, यह में इसकी कितनी side है, five side, तो five side वादा जूभी shape उसे क्या करेते हैं, तो वो होता है, पेंडा गॉन, तो क्या होता है, पेंडा गॉन, यह shape उसका नाम है, पेंडा गॉन and five sides, कितनी side है, seven, five sides, कितनी side है, उसकी five sides होती है, फिर next हम देखते हैं, कि six number का shape, तो यह shape का आप देखोगे, तो यह जो shape है, उसकी कितनी side है, तो one, two, three, four, five and six, यहां में six side है, तो यह गॉन सा shape है, तो hexagon, hexagon, यह है hexagon, यह है hexagon की side कितनी है, तो six sides, कितनी side है, तो six sides, तो triangle के three sides, square and rectangle की, four, four sides, one, square में, opposite side है, और sides किया होती है, इकवल होती है, rectangle में opposite side होती है, five sides, जिसकी होती है, वो होता है, pentagon, and six side, जिसकी होती है, वो है hexagon, ओके, और एक shape, यहां पे हमें 10 gram, इस chapter में आता है हमारा 10 gram, तो 10 gram में एक और shape आता है, जिसके बारे में समने क्या स्खाता, कि rectangle, rectangle लिख दिया था, वड़ उस shape को कहते है, पहला yellow black, उस shape को क्या कहते है, तो पहला yellow black, तो यह seven shapes के बारे में इस chapter के लिए, यह seven shapes के बारे में आपको चलना बहुत ही जरूरी है, तो यहां में एक shape था, तो वो था ऐसे, इसको क्या कहने है, पहले एक straight line का तो फिर निचे थोड़ी से आगे जाके एक दूसरी line से बनाओ, इसको ऐसे जोड़े, तो यह जो shape है, वो आपको 10 gram में आता, किस में आता है, 10 gram, 10 gram क्या है, तो 10 gram एक puzzle है, 10 gram क्या है, एक puzzle है, जिसे square में सारे छोटे-छोटे shapes जो है, उसे जोड़ के, जैसे square है, 3 shapes से 10 gram बनता है, तो यह दिए है, पहला लेलो ग्राम, फिर है, square, rectangle, and triangle, चार shapes यूज़ करके आप पहला लेलो ग्राम अप्लेट कर सकते हैं, तो यहाँ पे यह shape का नात्या है, तो पहला लेलो ग्राम, और उसकी भी force भी उती है, तो आमने 10 gram पे देखा था यह बला shape, तो यह shape को आप rectangle नहीं कह सकते हो, यह पुरा cross होता है, sorry, यह जो shape है, पुरा cross होता है, तो उससे आप rectangle नहीं लेख सकते हो, यह shape को कहते हैं, फिरा लेलो ग्राम, उसकी भी force side ही होती है, उसकी 5-6 या extra side ही होती है, तो यह जो है, यह सारे shapes को क्या खहते हैं, तो polygon करते हैं, बन忙ौ यह पुराब करें, दा नहीं पुराब को आपक्ताव और झाहते ह्टान, किसे झाहते हैंवा झाहते हैं सिभाज सिभाफी कर्णिमे में, यह खहते हैंढ क्म्य acost on, यह जोू खहते हैं, यह भी जाड़ कें जाडै ये गृरीग वाड है and ये पोलीच अटमेंज बादिफरन शेप्स, डिफररन शेप्स का एक वाड है, जैसे वैजेबल है, तो वैजेबल में बहुत सारे आते हैं न, तो यहां है शेप्स, तो शेप्स में जैसे अऔर नपर होते हैं, इवन नंपर अलग होते हैं, तो यह क्य Polygon that means different angle, क्या आता है different angle, तो poly means, means many, and gorn that means, gorn means, which means angle, angle. तो polygons का मतलब है, बहुत सारे angles, different different angles, उसे कहते है, polygons, ये polygons अबने आ गया है, वैसे ये सारी चीज़े मैंने आपको जब ये chapter कराया था, तब भी कराया थी, बड़ ये rewind हो रहा है, revision हो रहा है, तो आपको अभी, अगर तब आपने नहीं किया है, तब आपने नहीं लिख तो आप अभी ये सारी चीज़े, fix आपकी नौबू में, write down करते जाएं, तो rewind भी हो जाएगा, practice भी हो जाएगी, and maths में, always मैं आपको बताती हूँ कि, maths में आप जितना bevision करोगे, जितनी practice करोगे, उतना ही आपको ये फायला है, कि कि, यहाँ पे लिदाद कुछ नहीं करना यहाँ पे सपनी समझ से समझ solve करने करते हैं, तो यह आप इतना दिख वीजिए, जितने shapes है, फिर हम next way check, okay, तो यहाँ पे polygon, अभी हम 10 gram के बारे में भी CK, okay, फिर एक simple जाए था, कि sides आपको देख नहीं थी, तो वो वाला topic हम करेंगे, जिसना आपने वाक्षिं में बहुत पूंती, प्रोबें ति चाप्यदी ने proper फिल महीं किया था, तो वो topic अबम करेंगे, पहला हम इतना कर लोंच, okay कांटल ने आप इतना प्रोबेंगे, प्रोब्द इस प्रोबेंगे को अब को दो इस दो करनी हैं कि पुछ इनको फो करनी है को सब्सक्राइब तुम्लैंस फिक վरीजेश्थ करनी है जैंब तुम्हां पे पहले बिश्टाइन आको बनाते हैं सुपयरो बनाते हैं जी करना बनाना indic देगे एक circle, circle हुँआ, then, चोटा तो देद एक बड़ा circle रहे हो, बड़ा circle, तो ये गहां पर रखना है, वो ही जरूरी है, एक थोड़ा सा उपर रखना है, देद एक circle तोड़ा सा नीचे रहे, अब ये होंगे ही उसकी width, यहांपर होंगे चोटा से circle उसकी eyes, यह उसकी बनाओ इश नाम टैराम करने लिए इसकी ट्राइंगल ये यूस लिया जो करता है지만 बनाने के लिए लिए हम इश करना पड़ेगा अंट़ाये लिन ही बनाने के लिए में लिए ंपने जों यूस करके आपको उसकी design बना दिन है है, आप house भी बना सकते हैं, जैसे house का तो आप rectangle यूस कर सकते हो, square यूस कर सकते हो, circle, triangle, 3-4 shape यूस करके आप house बना सकते हो न, तो आप अपनी तरह से और भी design बना सकते हो, उसमे color fill कर सकते हो, बट में चीज जीज क्या है, यहांप आपक स्टीपस यूज करने हैं, क्या यूज करनें, सिट्स यूज करनें, चाहे सरकल यूज करो, स्ट्रेंगल यूज करो, बट सेख को यूज करके आपको डिजाइन गरना वोगे, चल्ड़ों, अभी नेक्स टापिक जो है हमारा, वो है, कांट कॉर्टास, nbeli, हमें corner count करने हैं, जो भी shapes है, corner मतलब उसके, जैसे circle के, कोई भी corner नहीं है, ना उसकी कोई size है, तुकि वो पुरा circle है, अभी जैसे first, जैसे first, जैसे बनाना, मैं पेरे लो कर लेती हुँ, जैसे corner में आपको, time count करके, बता हुँए, तो, second जो है हमेरा, ते थाड़, थाड़ में करते हैं, यहां तब उसके corner आपको find करें, मतलब उसकी sides, तो, यहां पे मैंने first shape, जो जो रो किया हुआ है, first shape, तो मैं आपको बता दी जा रहे हुँ कि किस तरह से count करना है, तो, यहां पे है, आपको दिख राए triangle, बट उसकी corner change हो रहा है, यह है one side, उसकी second, यहां पे फिर change हो रहा है उसका same, तो यहां पे है one, two, three and four रहा है, इतने आपके corner, यहां पे अंसर रहा है, four corner, इतने आपके four corner, कि यह one, one, two, three and four, okay, मैं नबर भी लिख रहे हो रहा है कि आपको कोई भी query नहीं रहा है, अभी यहां पासर इसका five करना है पे होगा, one, two, three, four and five, यहां पे यह middle का देतने की जरुरत नहीं है, okay, यहां पर आप सीधा five इतना है, यह तो सर्फ design के लिए बीच में blind करते है, okay, तो यह उसका corner नहीं, जो भी बहार की, शायद जो होती है, उसका ही अमें corner देखना है, यहां पे हो जागा, यहां पे answer रहा five, okay, five corner, फिर यह जो shape है, यह जो cape होती है, वर्टी में, पार्टी में, या फिर जोक्तर की cape होती है, तो आपने देखा ही होगा, यह न, तो उसका क्या होता है, यह जैसे यह triangle, वो पूरा, जो तो है cylindrical होता है, उसका shape, यहां पे आएगा two corners, okay, यहां पे आएगा two corners, फिर, next देखे हैं, तो one, यहां पे आएगा one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, कितने हो जाएगे, तो nine corners, okay, बैसे corner मतब point भी होता है, तो आपको यह लेखना होगा, one, two, three, यहां पे time हो रहा है, four, five, six, seven, eight and nine, यह न, nine हो रहा है न, तो इस तरह से आपको point रहा है, okay, corner का मतब क्या होता है, जर्मों पे पो point होता है, तो one, two, three, four, five, five, okay, क्योंकि यहां में यह हमने count अल्रेडी कर लिया है, अभी next देखते हैं, मैं रोप करूंगी यह, sides and corner में थोड़ा, same, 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 maximum, same ही आता है, side or corner, corner मतब उसका point ही, जो corner side होती है, वो, okay, next five number करेंगे, तो जैसे ही है, half, six number, arrow, okay, तो यहां पर आप देखोंगे, तो corner कितने है, one and two, कितने है, one and two, तो यहां पर answer आएगा two, फिर यहां पर कितने corner है, तो one, two, यहां पर लिखते चाहिए, one, two, three, four, five, six and seven, यहां पर answer आएगा seven corner, कितने corner है, तो seven corner है, यहां पर देखते है, तो यहां में एक और आप लोग करते हैं इस तरह से, okay, अभी उसके corner मितला, जैसे इसका जाना पर point होता है, जाहां पर line turn होती है, move होता है line, straight line है, तो वो सीधा उसकी side है, और जहां पर turn होती है, उसका शहर से change होता है, वो होता है corner, जैसे यहां पर है, one, यह होगा, two, three, four, five, six, यहां पर यह है, और यह हमने count कर देखते हैं, तो यह होगा, इसकी बितनी, तो six corner, इतने है, six corner है, six corner है, six corner, वैसे मैंने एक order करके दिखा गया, तुम जासे circle है, तो circle दा कोई भी corner नहीं होता है, simple सा आजर से यह है, तो यहां पर simple triangle है, तो यहां पर one, two, and three, यहां पर answer आज़ता, three, four, five, okay, तो जहां पर simple था, जहां पर problem आपको जादा नहीं आती है, बट जहना पर क्या होता है, कि तोड़ा सा भी उपर नीचे हो जाता है, तो problem हो जाती है, तो मैं भी और एक से बेक्नों shapes ऐसे बता देती हूँ, जाना पर आपको problem हो जाती है, तो वो करेंगे आप, next line number, ऐसा है अगर shape, तो मैंने जैसे बता है कि जहां line straight है, तो वो A की corner आपके आगा, पर जहां से turn हो रही है, जहां से line turn हो रही है, line change हो रही है, जैसे यह straight, शुक्री तो यहां से check हो रहा है, तो यह उसका corner है, हैना, यहां पर हम count करते हैं, तो यह होगा उसका, one, two, three, four, five, six, seven and eight, तो यह पुड़ा है, तो कि यहां से भी चेप रहा है, यहां से भी turn हो रहा है, यहां से turn हो रहा है, तो उसके total कितने corners हो जाएंगे, total eight corners, eight corners, okay, total हो जाएंगे, eight corners, अब next और यह के साथ same thing लेते हैं हम, ten number, के नीचे ने दिरूंदें, तोड़ा उन्टा करें लेते हैं तो इसा बाएं, तो यह जी से घयर कर रहा हैं, और यह जी जैसे विए यहां ग्यार कर रहा हैं है, तो अभी यहां पर इसके corner find करने हैं, तो जहां से जैसे रोड़ बतर जैसे time होता है, तो यहां पर हो, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven and twelve. तो देखो, कितने सारे corner हो गए हैं, यहां पर आएगा, twelve corners, है न, किवने corner हो जाएगे उसके, twelve corners, okay, जिसे eight भी कहते हैं, okay, उसकी eight जिसके size, okay, तो side हो, corner हो, तो corner and side maximum equal होगे, अगर आद side होगे, तो भी one, two, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, and track self होती है, तो यह आज हमने इस chapter में क्या क्या सिखा, तो shapes के बाले में सिखा, shapes के through-hound होना है, design भी मिना सकते हैं, house भी मिना सकते हैं, and shapes के corner आपको count देने हैं, तो जहां से shape change हो रहा है, वो उसका corner होता है, जहां से line आपकी turn हो रहेगे, move हो रहा है, straight की जगा, बीचे ज जाओ लिए, ऊपर जारे, तो वो क्या हो रहा है, आपका shape जो है, वो change हो रहा है, आप जहां पर shape change होता है, वो होता है, उसका corner, okay, तो इस chapter में आपने दू चीज़े सिखी आज, वो corner की तरह से लिखा होते हैं, कि corner की में है, वो हमें section है, तो इस तरह से आप कर सकते हैं, and then साथे shape के बारे में सीखा, तो circle है, जिसके कोई भी corner और sides नहीं है, फिर आता है second number पर triangle, जिसकी three sides होती है, बढ़ यसा ज़री नहीं है, कि three sides equal होनी चाहिए, फिर next three number पर, sorry, three number पर आता है, अमारा square, square को, sorry, triangle को other name क्या है, तो three one है, okay, and square का other name है tetragon, और square की four side होती है, और four side ही equal होनी चाहिए, then next है rectangle, rectangle की भी four side होती है, बट उसकी opposite side equal होती है, तो जिसकी five sides होती है, वो होता है, pentagon, and six side जिसकी होती है, वो होता है, hexagon, वैसे बहुत सारी sides वाले भी होते है, बट हमें यहां पर six sides तरका ही करना है, and then extra cheese का जो पैरा लेलो gram था तो total seven, six की बारे में हमने सिखा, और इसी की बेस पे हम next period में, जो 10 gram जो होता है, उसके बारे में सिखे गयो, okay, तो आजका लिए chapter में यहीपे stop करेंगो, next period में इसी chapter के 10 gram के बारे में हम सिखेंगे, thank you so much